दोस्तों, जय भीम नमो बुद्धाय। आज फिर राम कुमार राही जी आपके समक्ष कुछ विचार रखना चाहता है। जरा आप ध्यान से सुनिए। राम कुमार राही गांव-गांव जाकर के मीटिंग करता है, लोगों को समझाने का काम करता है। उन्हीं लोगों में से मैं अपने युवा साथियों को ऐसे निकालने का काम कर रहा हूँ कि वो समाज को जगाने का काम करें, क्योंकि राम कुमार राही हर जगह पे नहीं जा सकता है, हर जगह पे नहीं बोल सकता है। इसलिए मुझे प्रत्येक गांव में एक एक युवा साथी की ज़रूरत है जो मेरे बहुजन समाज के लोगों को महापुरुष के बारे में बता करके, बच्चों को पढ़ा करके उस विचार धारा पे चलाने का काम करे जिस पे हम लोग चल रहे हैं। सम्मानित साथियों, लोग शिक्षा की तो बात करते हैं, जब भी शिक्षा की बात होती है वो अपनी व्यक्तिगत चर्चा करते हैं कि मैंने अपने बच्चों को इतना पढ़ाया कि आईएएस बना दिया, मैंने इतना ऊंचा मकान बना लिया कि मेरा चार मंजिला मकान है। सम्मानित साथियों, बात शिक्षा की है। अरे वो शिक्षा किस काम की है जिससे दूसरों का भला ना हो सके। राम कुमार राही उस शिक्षा पे काम कर रहा है, उन गरीब बच्चों को ढूंढ रहा है जिनकी माँ बाप की स्थिति बहुत ख़राब है, खाने के लाले पड़े हुए हैं, शिक्षा कैसे दे सकते हैं। सम्मानित साथियों, उन बहुजन समाज के लोगों से हमारा कहना है, जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं पत्थर है जिसमें मानव का प्यार नहीं। सम्मानित साथियों, कहते हैं कि वृक्ष कबहू नहीं फल बके, नदी न सींचे नीर, परमारथ के कारण सो साधुन धरा शरीर।
नदियाँ कलकल की आवाज़ करती हुई बहती हैं, क्या वो स्वयं पानी पी लेती हैं? सम्मानित साथियों, अगर किसी बच्चे की मदद करोगे, किसी बच्ची की शिक्षा बढ़ाने का काम करोगे, तो आने वाला समय आपके लिए इतना अच्छा बनेगा कि मरने के बाद आपके परिवार के लोग आपके डेड बॉडी पे कफन नहीं गिन पाएंगे, इतने लोग बाग कफन चढ़ाएंगे। सम्मानित साथियों, लोग केवल अपने बच्चों के पढ़ाने में लगे रहते हैं, अपनी सुख सुविधाएं जुटाने के लिए लगे रहते हैं, पड़ोसी का ध्यान नहीं। अरे शिक्षा की बात यदि करते हो, बाबा साहब ने शिक्षा की बात की तो बहुजन समाज के लोगों को पढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए उन्होंने अपने बच्चों की कुर्बानियां दे दी। बच्चों को नहीं देखा, लेकिन बहुजन समाज के लोगों के बच्चों को देखने का काम किया। साथियों, सम्मानित साथियों, आज रामकुमार राही गांव-गांव जाकर के उन वीडियो को बन उन वीडियो को बना के तैयार कर रहा है, जिन बच्चियों के पास पढ़ने का कोई साधन नहीं है, माँ बाप बहुत लाचार हैं, पैसे नहीं हैं, उन बच्चियों का मैं वीडियो बना करके बहुजन समाज के लोगों लोगों के बीच में लाऊंगा। जिन लोगों को लगे कि मुझे समाज के बच्चों को आगे बढ़ाना है, पढ़ाना है, तो सम्मानित साथियों, आपसे हमारा विशेष निवेदन है कि आप आइएगा, जमीनी स्तर से काम करिएगा, गांव-गांव जाइएगा, लोगों की मदद करिएगा। जब आप लोगों की मदद करोगे, लोग बाग कहीं ना कहीं आपको दुआएं देने का काम करेंगे। लोग करते क्या हैं? लोग तो केवल एक ही काम करते हैं कि पैसा जुटाने का काम करते हैं। क्यों? कि आगे आने वाला समय मेरा अगर चुनावी क्षेत्र बनता है तो मैं उस पैसे को लौटाने का काम करूंगा। साथियों, इस सोच में मत जियो। ये मेरे बहुजन समाज के लोगों, मेरे महापुरुष इस सोच में कभी नहीं पड़े, कभी उनकी सोच खराब नहीं रही। लोगों को बढ़ाने की बात कही, बढ़ाने का प्रयास किया, समाज को अंधविश्वास, रूढ़िवाद, पाखंडवाद से उठाने का काम किया। आज मेरे लोग केवल एक ही दिमाग लगाते हैं, अरे पैसा मैं खर्च क्यों करूं, पैसा चुनाव में बहुत खर्च होता है। कहते हैं कि दुख में सिमरन सब करे, सुख में करे न कोई, और जो सुख में सिमरन करे तो दुख काहे को होए। सम्मानित साथियों, हमें पता है ऐसे लोग केवल समाज को धोखा देने का काम किया करते हैं। चुनाव जब भी आता है लोगों को दारू पिलाना चालू कर देते हैं, बुकरा और मुर्गा खिलाने का काम कर देते हैं, वोट खरीदने का काम कर देते हैं। ये मेरे बहुजन समाज के लोगों, मेरे गरीब गरीब समुदाय के लोगों, आपको सोचना होगा। आप जिस व्यक्ति को अपने समाज का समझ रहे हो, उसके पास यदि दौलत है तो आपका नहीं हो सकता है। अगर विचारधारा आपकी मिलती हो उससे, कहीं ना कहीं उसके दिल में आपके प्रति दर्द है, तो वही लोग समाज में काम करेंगे, आपकी मदद करेंगे, आपके बच्चों को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। साथियों, करना भी चाहिए। राम कुमार राही एक बेरोजगार व्यक्ति जब गांव-गांव जाकर के मीटिंग करने का काम करता है, लोगों को समझाने का काम करता है, लोगों की मदद करने का काम करता है। मैंने क्यों लिस्ट बनाना चालू कर दी? अभी मैं ऐसे वीडियो दिखाऊंगा आप लोगों को जिनकी स्थिति सुनकर के आपके आंसू बहने लगेंगे। कैसे समाज आगे बढ़ेगा? शहर में मीटिंग बुला लेते हैं, मेरे बहुजन समाज का पैसा दो दो ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ रुपये पेट्रोल में चला जाता है। इससे क्या होगा? सम्मानित साथियों, अगर आपके अंदर जोश और जज्बा है, समाज को एकजुट करने का काम है, समाज को आगे बढ़ाने का काम है, तो आप एक काम करिएगा, ज़मीन स्तर से काम करिएगा। अगर आप नौकरी वाले हो तो रविवार का जो समय मिलता है, वो समय दे दीजिएगा। किसी महापुरुष ने भी संघर्ष किया था रविवार के लिए, लेकिन लोगों ने अपनी खुशियाँ मनाने में लगा दिया। जबकि समय मांगा गया था अंग्रेज़ों से कि जिसने मुझे आज़ादी दी, उस समाज के लिए मुझे बस केवल रविवार चाहिए। बड़ा संघर्ष किया था, तब रविवार का समय मिला। सम्मानित साथियों, आप लोगों से हमारा विशेष निवेदन है कि आप ऐसा काम कर दीजिएगा, आपके जाने के बाद लोग आपको याद करें। भीड़ में खड़े होना एक अलग बात होती है, भीड़ आपके लिए खड़े होना एक अलग बात होती है। तो काम ऐसा कर दीजिएगा। सम्मानित साथियों, Social Rahi ग्रुप के सभी लोगों को राम कुमार राही जय भीम नमो बुद्धाय करता है।